हेई गाइस वेलकम टू दा एंड्रोइड गाइड चनल आज के इस वीडियो में मैं टॉप फाइफ गेमिंग लैप्टॉप्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि जो स्पेसिफिकेशन से वह भी टॉप नॉच होने वाला है उसमें जो डिस्प डीटेल है वह मैं रिसर्च करकर लाया हूँ आपके लिए और मैं ये भी बताऊंगा कि इन सारे लैप्टॉप्स में आपको कौन-कौन से गेम्स में आपको कितना एफपिस जो देखने को मिलेगा फुल एचडी और मैक्सट आउट सेटिंग पे तो चलिए वीडियो में आ और मैं आपको कहने कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन- चूज करना चाहिए, चलिए मैं आपको नंबर 5 पे जो लैपटॉप मैंने चूज किया उसके बारे में बताता हूँ इस पांच में नंबर पे है राइजन का जी स्रीज का लैपटॉप और इसमें आपको राइजन 7 वाड कोड प्रोसेसर देखने को मिलेगा और इसमें आपको 16GB RAM, 1TB HDD और 256GB SSD देखने को मिलेगा और इसमें आपको Windows Home Original Version मिलेगा और इसका जो डिस्प्ले है वो है 15.6 इंचेज का और 120Hz का इसमें आपको डिस्प्ले मिलेगा और इसमें जो ग्राफिक कर लगा है वो है 4GB AMD Redon RX 5500M और यह लैपटॉप जो है वो 70,000 रुपीज में आता है तो इसको आप Flipkart से पर्चेस कर सकते हैं और इसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा यह है पाँचवे नमबर का लैपटॉप इसमें आप जो है वो मीडियम लेवल का जो गेमिंग है वो कर सकते हैं आप देख सकते हैं इसके गेमिंग के रिव्यूज और कौन से गेम आपको कितना FPS देगा चौथे नमबर पे हैं एसूस का लैपटॉप एसूस का रोग जफाइरस Z लैपटॉप और इसमें भी आपको राइजन 7 का क्वाड कोड प्रोसेसर देखने को मिलेगा और इसमें आपको 16GB का RAM देखने को मिलेगा और 512GB का SSD देखने को मिलेगा और इसमें आपको Windows 10 Home आपको official version मिलेगा और इस लैपटॉप में आपको 120Hz का refresh rate देखने को मिलेगा और इसमें जो Graphic Card लगा है वो है GTX 1660 Ti 6GB का यह Graphic Card है और यह Laptop जो है इसमें भी आप गेमिंग कर सकते हैं और इसमें भी आप अच्छे लेवल के गेमिंग कर सकते हैं और जो गेम्स जो टेस्टेड है वो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर तो गाइस अब बात करते हैं Laptop के बारे में तो यह सब जो Laptop है यह सब गेमिंग Laptop है इसमें आपको ज़्यादा कोर्स की जोरत नहीं पड़ेगी i5 जो है वो Maximum है i5 9th generation 8th generation और उसके साथ एक अच्छा Graphic Card होना इंपोर्टेंट है यह सिफ गेमिंग Laptop का हो गया तो गेमिंग Laptop अगर आप लेते हैं तो आप दो चीज़ ध्यान में डखी उसमें आपको एक अच्छा Graphic Card जो है वो मिले और आपको प्रोसेसर जो है वो आपका i5 9th generation 8th generation विराएगा तो चल जाएगा मेरा जो PC है इसमे कि आप Premiere Pro यह सब यूज करते हैं, Movie Editing यह सब का काम करते हैं, Photoshop यह सब चलाते हैं तो उसके लिए आपको ज़्यादा CPU Centric जो है वो वर्क होता है वो सब तो उसमें आपको ज्यादा कोर्स वाले जो Laptop से उनमें आपको ध्यान देना होगा जैसे कि i7 9th generation हो गया वो आप 10 generation वाले प्रोसेसर है और उसके साथ 6GB का ग्राफिक कारें तो उसमें आप गेमिंग करेंगे तो वो बहुत ही बहतरी न काम करेंगा बट अगर आप उसमें प्रीमियर प्रो यह सब यूज करते हैं तो उसमें जो है वो थोड़ा बहुत जो है वह स्लो और लाग यह सब जो ह प्रोब्लम हो सकता है और अगर आप यह दोनों करना चाहते हैं तो उसके लिए मेरे पास एक लैप्टप है जो जिसमें आप दोनों काम कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको आगे लैप्तॉप में बताता हूं कि वह उसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं तो नमबर तीन पे जो है वो है Acer Nitro 5 और इस लैप्टॉप में आपको 144Hz का डिस्प्लेय मिलेगा आइफाइव 9th generation देखने को मिलेगा 8GB का RAM देखने को मिलेगा 1TB का HDD आपको इसमें मिल जाएगा 256GB का SSD मिलेगा Windows 10 Home आपको इसमें ओफेसियल देखने को मिलेगा और इसमें लैप्टॉप है वो बहुत ही बहतरीन है gaming के लिए design wise भी ये laptop बहुत ही अच्छा है और refresh rate इसका display का बहुत ही बहतरीन है 144Hz और इसका screen का size 15.6 inch और मैं आपको एक और बत बता दू कि अगर आप एक gaming laptop ले रहे हैं तो उसमें आप एक बात का ध्यान जरूर रखें कि उस gaming laptop मे करते हैं अब फोन में भी तो उसके लिए gaming के लिए आपको फोन में भी बहुत ही अच्छे refresh rate वाले फोन मार्केट में आने लगे हैं तो अगर आप एक gaming laptop ले रहे हैं तो उसमें आपको 100 fps को खेलते हैं तो 120 fps से आपको खेलने को मिलेंगे आपको स्क्रीन पर सो करेगा कि 100-120 fps दिखा रहा है बट आप उसको फील नहीं कर पाएंगे आप उसको इंज्वाई नहीं कर पाएंगे क्यूंकि आपके पास जो इस्क्रीन है वह 60 हर्ट है तो सबसे पहले अगर आप कोई भी एक गेमिंग लैटॉप चूज करते है तो उसके लिए आप वहाँ पर देखिए उसके डिस्क्रिप्शन में उसके स्पिस्पिकेशन में कि उसका रिफ्रेस्ट रेट जो है उसके डिस्प्ले का क्या है 60 तो नहीं है अगर वह 60 हर्ट तो उसमें आपको गेमिंग करने मे सो नंबर टू पर है Acer Predator Helios 300 और इसमें आपको i5 9th जेनरेशन देखने को मिलेगा और इस लैटॉप में आपको जो रैम है वो 16 GB है और HDB आपको 1 TB दिया गया है 256 GB का SSD है इसमें और इसमें आपको Windows 10 Home जो है वो Official देखने को मिलेगा और इस लैटॉप में आपको 15.6 इंच क फुल HD डिस्प्ले देखने को मिलेगा और 144 हर्स का refresh rate और ग्राफिक कर जो है वो है GTX 1660 Ti 6 GB वाला सो इसमें आप बहुत ही अच्छा गेमिंग कर सकते हैं तो आप गेम के रिव्यू देख सकते हैं कौन से गेम्स में आपको कितने अच्छे fps जो है वो मिलते हैं और इसका प् सब्सक्राइब कर देखने को मिलेगा और से मॉडल का लैपटाप इसमें इस सीरीज में आपको बहुत सारे लैपटाप देखने को मिलेंगे दो तीन चार लैपटाप इस सीरीज में हैं बट नमबर वन पर मैंने इसको इसलिए रखाए Acer Predator Helios 300 को क्योंकि इसमें आपको i5 9 जनेशन मिलता है और 16 GB RAM मिलेगा 1 TB HDD मिलेगा और 256 GB SSD मिलेगा और Windows 10 Home Official आपको मिलेगा 15.6 इंच का आपको डिस्पले मिलेगा Full HDD और 144 Hz का refresh rate मिलेगा इसमें आपको Graphic Card RTX 2060 मिलता है और मैं आपको बता दू कि इन दोनों का Laptop No.2 और No.1 वाले Laptop इन दोनों का प्राइस है वो सेम है 89,990 रूपीज बट ग्राफिक का जो है वो डिफरेंट है एक में आपको 1660 Ti मिलता है और एक में आपको RTX 2060 मिलता है तो दोनों का प्राइस सेम इसलिए है क्योंकि इन दोनों Graphic Card को अगर आप compare करेंगे तो आपको बस 10 से 15 fps का ही फर्क जो हो आपको बहुत सारे गेम मिलेगा किसी में आपको 8 fps का फर्क मिलता है किसी में आपको 15 fps का फर्क मिलता है तो इसी तरह से थोड़ा बहु से बहुत ही awesome है तो गाइस मेरा यह research से पता चला है मुझे यह top 5 gaming laptop अगर आपको एक laptop लेना है gaming के लिए और content creation के लिए और आने वाले दिनों में content creation और gaming दोनों के लिए laptop बताने वाला हूं कि आप gaming भी करेंगे उसमें और content creation के लिए जैसे कि आप premiere pro यह सब भी यूज अफिस में आने जाने वाले लोग यूज करते हैं उसके लिए भी मैं आपको top 5 laptop जो है वह मैं आपको बताने वाला हूं तो आज का यह वीडियो यहीं पर खत्म होता है तो अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को like करें में चैनल को subscribe करें और आपको